तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि क्या 12th की क्लास पीसीएम से पास करने के बाद क्या डीएमआरडी का जो कोर्स है उसे किया जा सकता है कि नहीं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch चैनल। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं DMRD Course के बारे में। तो डीएमआरडी का मतलब होता है diploma in medical radio diagnosis. और दोस्तों अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप में से कई स्टूडेंट्स का दोस्तों ये डाउट होता है कि can I do DMRD course after 12th PCM, यानी 12th की क्लास पीसीएम से पास करने के बाद क्या जो डीएमआरडी का जो कोर्स है उसे किया जा सकता है कि नहीं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं जी नहीं, आप 12th की क्लास पीसीएम से पास करने के बाद आप जो डीएमआरडी का जो कोर्स है उसे आप नहीं कर सकते। अगर मैं आपसे DMRD Course का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपसे मैं डिस्कस करूं तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दोस्तों जय कहता है कि आपको जो एमबीबीएस की जो डिग्री है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। तो जैसा कि आपको पता है कि 12th PCM जो स्टूडेंट होता है वो एमबीबीएस के लिए एलिजिबल नहीं होता है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो 12th PCM student जो है वो DMRD Course के लिए भी एलिजिबल नहीं है। तो अंत में दोस्तों मैं आपको इतना बताना चाहता हूं कि आप 12th की क्लास पीसीएम से पास करने के बाद आप DMRD Course के लिए एलिजिबल नहीं होते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे DMRD Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी, अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।